आप सबका स्वागत है आज की VI की न्यूली अपडेट में, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो VI का कुछ नया प्लान चल रहा है 5G नेटवर्क को लेके। लेकिन एक बड़ा सवाल जो हमेशा डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन पूछता रहता है VI से कि कहाँ है आपका 5G नेटवर्क और कब लोगों को ऑफिशियल तौर पे मिल पाएगा। वही पुराना रोना पीटना VI का कि हमारे पास फंडिंग नहीं है, जैसे हमारे पास फंडिंग आ जाएगी तो हम अपना 5G रोल आउट करना शुरू कर देंगे। लेकिन क्या स्थिति है इस टाइम Vi 5G की, लेकिन किस तरीके से वो अपना नया प्लान लॉन्च कर रहा है इंटरनल बेस पे, जहाँ पे आपको मैक्सिमम जगहों पे देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक लिमिटेड सिटी के अंदर और लिमिटेड एरियो में आपको VI का भी 5G use करने के लिए मिलता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन हर किसी एक्टिविटी पे निगाह रख रहा है VI के 5G को। जैसे कि हम बात करें 5G gear को लेके कि चाइनीज़ प्रोडक्ट तो यूज़ नहीं किए जा रहे सस्ते के चक्कर में, और इंस्टॉलेशन प्रोसेस को, तो मतलब VI कहीं ना कहीं से हर जगह से घिरा हुआ है। एक तो फंडिंग को लेके, ऊपर से कि आप कोई इन मतलब अनलीगल एक्टिविटी ना कर दें नेटवर्क को लेके, तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन भी निगाह रखा हुआ है। लेकिन VI कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करता है, तो ऑफिशियल बीटा ट्रायल शुरू होने से पहले अभी करंटली सिचुएशन में बात करी जाए तो VI मतलब 4G यूज़र्स को अपनी 5G service limited area limited सिटियों में प्रोवाइड करवा रहा है, जहां पे उन्होंने इंस्टॉलेशन पूरा कर दिया है और हल्के हल्के एक्सपेंड भी कर रहा है नेटवर्क को। लेकिन ये नेटवर्क सिर्फ लोगों के एंजॉयमेंट के लिए नहीं है, वो 4G ही सर्विस पर 5G सर्विस का एंजॉयमेंट ले पाते हैं जितना डेटा मिल रहा है हाई स्पीड इंटरनेट, लेकिन वो उन लोगों के लिए एक्चुअली नहीं है। लेकिन वो यूज़ भी कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो वो है बैंक्स के लिए, अदर्स कंपनी को अट्रैक्ट करने के लिए कि वो ईजिली फंडिंग कर दे VI को। तो मतलब यह है कि बीटा ट्रायल से पहले भी एक छोटा सा ट्रायल स्टार्ट कर दिया है, जहाँ पे वो स्ट्रेंथ का भरोसा देता है कि हम एक्चुअली वो अपने इक्विपमेंट चेक कर रहा है, 5G केयर हो गई या इंस्टॉलेशन में किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो वो बीटा ट्रायल से पहले भी एक छोटा सा ट्रायल लोगों को दे रहा है। लेकिन वो अदर्स कंपनी के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है, जिससे कि पता चल सके कि हाँ कि VI ऑलरेडी अपनी 5G सिचुएशन में एक्सपेंड कर रहा है नेटवर्क को, और जहाँ पे बैंक लोन की बात हो गई या अदर्स कंपनी को अट्रैक्ट करने की बात हो गई तो वहाँ पे वो ईजिली फंडिंग अपनी राइज कर सके। लेकिन बात करी जाए तो करंटली सिचुएशन के हिसाब से एक्सपर्ट की निगाह से तो किस तरीके से आपको नेटवर्क दिखाई देता है VI का, क्योंकि बहुत ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन में ऑलरेडी जा चुका है VI का नेटवर्क। लेकिन यहाँ पे जैसे जैसे लेट होता चला जा रहा है वैसे वैसे जो VI के जो 4G यूज़र्स थे और वो अब 5G चलाने के लिए मूव ऑन कर रहे हैं, वो तो मैक्सिमम शिफ्टिंग जो हो रही है वो आपको एयरटेल या जियो में देखने के लिए मिलती है, और दोनों में खुद की भी अपनी पर्सनल टक्कर चल रही है नेटवर्क को एक्सपेंड करने में। और जो बचे हुए हैं कि अभी मैं मतलब छः महीने के बाद एक्सपेंड करूँगा या इस साल के बाद 5G मोबाइल फ़ोन लूँगा तब मैं सोचूंगा कौन सा बेस्ट 5G नेटवर्क है, लेकिन अभी तो मेरा Vi 4G चल रहा है, तो वो कभी सेकंड ऑप्शन बन के ना रह जाए, मतलब फर्स्ट पे लोग एयरटेल या जियो को चूज़ करके अपना 5G network यूज़ करें और सेकंड ऑप्शन Vi ना रह जाए कि हाँ यार इसका 5G आएगा तो देखा जाएगा, लेकिन यह है कि मैं मिनिमम रिचार्ज में Vi चलाता रहूँगा, लेकिन अपना मेन प्राइमरी नंबर Vi रखा रहने दूंगा, लेकिन टेम्परेरी नंबर जो है जिसमें कि मैं इंटरनेट एक्सेस करता हूँ या अदर्स कॉल करता हूँ तो वो मैं जियो या एयरटेल का यूज़ कर लूँगा। तो वहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि जितना अमाउंट इन्वेस्ट कर भी देगा Vi तो उसे निकालना बहुत लंबे टाइम के लिए फंस के ना रह जाए। और अभी मतलब अराउंड 11 महीने के करीब हो चुके हैं, आपको देखने के लिए मिलता है कि 1 अक्टूबर से लेके कहीं ना कहीं कंटिन्यू एक्सपेंड में चल रहा है, हल्के हल्के चलता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो अभी कोई Vi अपनी इंस्टॉलेशन या छोटा सा ही बेटा ट्रायल लॉन्च ऑफिशियल नहीं करता इंडिया में, तब तक बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात है Vi के लिए, क्योंकि अभी जो फंडिंग नहीं हो पाई इंक्रीज तो department of telecommunication band reverse ना कर ले कि भाई साहब तुम्हारे बस की नहीं है हम, क्योंकि ऑलरेडी अदर्स टेलीकॉम ऑपरेटर निगाह रखे हुए हैं कि कब इंडिया में सेकंड ऑप्शनिंग होगी और कब हम बैंड खरीद के अपनी 5G सर्विस इंटरप्राइजेस के लिए या आम लोगों के लिए किस तरीके से लेके आते हैं, वो भी एक बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जिस तरीके से निगाह रखना रखा हुआ है Vi के ऊपर, वो एक वो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरीके से अनसेटिस्फाइड सर्विस होती है तो department of telecommunication big action कभी भी ले सकता है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।